नमस्ते, सत श्री अकाल, मैं हूं CA SANKALP KANSTIYA, स्वागत है आपका इस नए सेशन में। So guys, CA FINAL AFM का आरटीपी में जो एमसीक्यूज आए हैं, एक नंबर एमसीक्यूज है, उसका डिस्कशन करने के लिए अपन लोग मिला फटाफट दो क्वेश्चंस है, उन दोनों को अपन लोग डिस्कस कर लेंगे। बाय the way बता दूं आपको कि मैजिक बुक का रिवीजन सीरीज भी स्टार्ट हो गया है। सो मैजिक बुक नहीं परचेस किया है, do it right now. Around 1.5 days के एग्जाम के लिए जो भी थ्योरी, जितना भी आप लोगों को फॉर्मूला चाहिए, सब एक जगह पे मिल जाएगा। And definitely stay subscribe because पूरे मैजिक बुक के ऊपर ही बेस्ड मैं रिवीजन लेक्चर्स बनाने वाला हूं of approximately 1 hour per chapter, which will be really helpful to you for your examination. चलो, तो अब without wasting any time let's go on to the RTP. आप लोग ने अगर आरटीपी नहीं देखी है तो मैं बता दूं, जो दो फर्स्ट क्वेश्चन, दो क्वेश्चंस है, they are very different, वो आपको कहीं नहीं मिलने वाले हैं। Very nicely made by ICAI, मतलब अगर ऐसे लेवल का इंस्टीट्यूट पेपर भी निकालना चालू करे तो तो आहा मजा ही आ जाएगा। मैं आपको एकदम ऑनेस्ट फीडबैक देता हूं, मैंने जब ये, अ, सॉल्व किया था आरटीपी में तो पांच पांच क्वेश्चन के एमसीक्यूज है, मतलब एक सिक्योरिटाइजेशन के चैप्टर के ऊपर पांच है और दूसरा, अ, सिक्योरिटी एनालिसिस के ऊपर पांच है। So let me tell you honestly, आठ में से मेरे दस में से आठ राइट गए, दो मेरे भी रॉन्ग है। कौन से दो रॉन्ग है वो बताऊंगा। So just trying to tell you that the questions were good, not that they were difficult, but कुछ चीजें ऐसी होती है जो अपन लोग यार ओवरलुक कर लेते हैं इन थियोरी, बट आईसीएआई अब वेरी स्मार्टली उसके ऊपर भी क्वेश्चन पूछ रहा है। So we have to be very very vigilant कि भाई क्या अपने को आंसर देना है उस हिसाब से। तो वो दोनों मैं डिस्कस कर रहा हूँ। बाकी के जो क्वेश्चंस है आरटीपी में, they are all, uh, module based questions and आप लोगों को कहीं पे भी मिल जाएंगे। So that's not a great deal. But ये जो दो क्वेश्चन है इसको बेस बना के अपने को समझना पड़ेगा कि ओके आईसीएआई के दिमाग में क्या चल रहा है and how it is possibly going to ask questions in future as regards MCQ is concerned. वैसे एमसीक्यू के ऊपर हमारा जो TELEGRAM चैनल है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे लिंक दे रहा हूं, उस पे क्लिक करना, वहां पे भी हम लोग डेली बेसिस पे MCQs, uh, we keep on asking on different different topics, so you can try that as well. And sir MCQ से रिलेटेड एक फ्री पीडीएफ बहुत जल्द आ रहा है, उस पे काम चालू है, will be sharing it. Now let's start with this question. So दो चैप्टर्स के ऊपर क्वेश्चन बेस्ड है, एक सिक्योरिटाइजेशन, दूसरा है सिक्योरिटी एनालिसिस। दोनों क्या मैं एक फटाफट ओवरव्यू आप लोगों को दे देता हूं, एकदम क्विक ओवरव्यू, सो that जब अपन लोग ये क्वेश्चन को सॉल्व करें और मैं आप लोग के सामने वो सिनेरियो सेट करूं, you know you should be clear with with the concepts that we are going to tackle. तो चलो आ जाओ। देखो ये क्वेश्चन वन समझने के लिए है ना, दो तीन चीजें अपने को पता होनी चाहिए। तो मैं क्या कर रहा हूं, आप लोगों को फटाफट एक क्विक रिकैप करवा देता हूं कि भाई क्या पूरा ये सिस्टम होता है सिक्योरिटाइजेशन का, क्योंकि आप लोग के ऊपर इतना बर्डन है कि आप कहीं भूल ना गए हो, क्यों है ना पॉसिबल। तो शॉर्ट में एकदम बता रहा हूं, ध्यान से सुनना। तो बात कुछ ऐसी होती है कि से फॉर एग्जाम्पल आप मेरे पास आए लोन लेने, आप यहां आए किस लिए, लोन लेने। सो आपने मेरे से लिया कार लोन, आप क्या हो जाएंगे पता है क्या? आप हो जाएंगे ऑब्लाइजर, ठीक है, यू आर माय स्टूडेंट। तो स्टूडेंट आया मेरे पास, किसके पास? संकल्प के पास आया और वो बोला कि भाई सर हमारे को एक कार लोन चाहिए, मैंने आपको दे दिया लोन, ठीक है, मैंने आपको दे दिया पैसे और बोला ये ले भाई 10 लाख रुपए का लोन तेरे को मैं दे रहा हूं। आप सामने मुझे क्या दोगे पता है क्या? आपके पास तो कुछ पैसा वैसा है नहीं, स्टूडेंट लेवल पे हो आप, तो आप मेरे को दे दोगे गाड़ी के पेपर्स, आप मेरे को दे दोगे गाड़ी के पेपर्स। आपके गाड़ी के पेपर्स मेरे पास है कि कभी कुछ आपने डिफॉल्ट किया तो वो पेपर्स मैं अपने पास रख लूंगा। अब ऐसे करते करते एस के जो कंपनी है, संकल्प कांस्टिया जो कंपनी है, ऐसे मैंने कम से कम हजारों लोगों को लोन दिए होंगे। किसी को होम लोन दिया होगा, किसी को ओवरसीज एजुकेशन लोन दिया होगा, so on and so forth. तो ऐसे मेरे पास बहुत सारे, बहुत सारे पेपर्स आ गए हैं, कोई कार लोन के पेपर्स, कोई होम लोन के पेपर्स। अब मैं इनका क्या करूं, अब मैं इनका क्या करूं? तो what I will do is I will sell this, I will sell this papers, I will sell this papers to a financial corporation और उससे मैं पैसा ले लूंगा। तो से फॉर एग्जांपल मैंने दे दिया ये एक, अ, H D F C bank को या ऐसी कोई ऑर्गेनाइजेशन को, कोई फाइनेंशियल कॉर्पोरेशन जो होते हैं उनको समझो मैंने ऐसा दे दिया। अब दीस जो ये किया है इसके कंपनी ने जो सेल किया है H D F C bank को, अब H D F C bank क्या करेगा पता है क्या? इस जो भी ये सिक्योरिटीज उसके पास आई है, ये जो भी सिक्योरिटीज H D F C bank के पास आई है, इसको ये मार्केट में सेल करना चालू करेगा by making a S P V. S P V मतलब स्पेशल पर्पस व्हीकल। तो हम बनाएंगे एक स्पेशल पर्पस व्हीकल। इस स्पेशल पर्पस व्हीकल के through we will take investment from the investors. समझ में आया? सो, अब यहां पे ये जो H D F C bank है बेटा, ये जो H D F C bank आपको यहां पे दिख रही है, this H D F C bank basically will be called as the originator. This H D F C bank will be called as the originator. फिर बाद में ये जो, अ, यहां पे अपन लोग ने एक कंपनी बनाई है, किसके लिए? For trading of these papers and securities, उसको अपन लोग बोलेंगे एसपीवी। ये जो पेपर्स ट्रेड करने के लिए अपन लोग ने, अ, एसपीवी स्पेशल पर्पस व्हीकल बनाया, कंपनी बनाई है, एंटिटी बनाई है, उसको अपन लोग बोलेंगे SPV. Are we clear everybody? SPV will then sell it to the investors. But क्या होता है क्या, कई बार पता है क्या, you will have to keep some intermediaries in between. Sir क्यों रखनी पड़ेगी ऐसे इंटरमीडियरीज अपने को? They are called as RPA, Receiving and paying agent, receiving and paying agent. क्या काम होगा इनका? ये जो ऑब्लाइजर है इसके पास से पैसा लेके ये एसपीवी को पैसा देने का, ताकि एसपीवी फिर डिसाइड करेगा कि उसको अपने कौन से इन्वेस्टर को या तो लोन रीपे करना है या फिर उसको इंटरेस्ट रीपे करना है accordingly. Are we clear everybody? So यहाँ पे देखो क्या होता है, तो जो मेन में पॉइंट्स है उसके ऊपर ही मैं फोकस कर रहा हूं, ध्यान से सुनना, जो ये क्वेश्चन में अपने को काम आने वाले है। सबसे पहला मेरे को काम आने वाला है originator, initiator of the deal termed as securitizer. It is an entity which sells the assets lying in its books and re-, uh, receives the fund generated through sale of such assets. फिर दूसरा आप लोग नाम देख रहे होगे स्पेशल पर्पस व्हीकल। क्या ये? Created for the purpose of executing the deal. See in case अगर आपके पास, अ, मैजिक बुक है तो देखो चैप्टर 6 का I think page 2 पे आपको ये दिख जाएगा। SPV is created for the purpose of executing the deal, बस, और उसका काम नहीं है। Since the issuer originator transfers all rights in assets to SPV, देखो अपने एग्जांपल में एचडीएफसी ने सारे राइट्स किसको ट्रांसफर कर दिए? एसपीवी को ट्रांसफर कर दिए, right. It holds the legal title of assets created specially for the purpose of securitization only. समझ में आ गया एसपीवी? यस सर, समझ में आ गया। फिर बाद में सेकेंडरी पार्टिसिपेंट्स है, ठीक है, obligers, these are the main sources of the whole securitization process, जिसको लोन दिया है जैसे कि तुम, and then receiving and paying agent collects the payment due from obligers and passes it to the SPV. So ये जो भी है सब फिर बाद में end of the day SPV को पास कर देते हैं। ये रिसीविंग एंड पेइंग एजेंट का काम होता है। सो I hope ये चारों चीजें आप लोगों को समझ में आ गई होगी। अब और एक चीज यहाँ पे समझनी है, वो है ये एक के सिक्योरिटाइजेशन इंस्ट्रूमेंट्स। अब देखो यहाँ पे मालूम है तुम लोगों को मैंने बोला था कि ये देखो ये फाइनली स्पेशल पर्पस व्हीकल क्या करेगी, इन्वेस्टर्स ढूंढ लेगी और वो लोग को इन्वेस्ट करने का एक मौका देगी थ्रू these securitised papers. तो ये जो इन्वेस्टमेंट हो, इन्वेस्टर होते हैं ना, उनको या तो पीटीसीज मिलता है which is pass through certificates, या उनको मिलता है पीटीएस पे थ्रू सिक्योरिटी। अगर यहाँ पे उन, अ, उनको PTC which is the securitize instrument here, तो पे, हाँ, पे पास थ्रू सर्टिफिकेट में जो भी पैसा आता है ये पूरा का पूरा इन्वेस्टर को ट्रांसफर हो जाता है। Full money transfer to the full money transferred to investor, किसमें?
कौन से केस में? पीटीसी के केस में, पास थ्रू सर्टिफिकेट के केस में। बट अगर मैं पीटीएस की बात करूं, which is pay through security, in such situation जो भी पैसा आता है it is divided. तो समझो फॉर एग्जांपल, अ, मैंने आपको कार लोन दिया हुआ है, कार लोन का आप रीपेमेंट करेंगे, प्रिंसिपल का रीपेमेंट करेंगे, इंटरेस्ट का रीपेमेंट करेंगे, तो जो एसपीवी है उसके पास सारा पैसा आ जाएगा। रिसीविंग एंड पेइंग एजेंट आपके पास जाएगा, बोलेगा चलो इंटरेस्ट दो, प्रिंसिपल दो, ईएमआई का थोड़ा वो लेके वो एसपीवी को दे देगा। SPV will then pass on to the investor. अब जितना इन्वेस्टर को ड्यू हो रहा है ना, पीटीएस उतना ही पास ऑन करेगा, बाकी का जो पैसा है it will invest in another asset if it wants to. So cash generated through interest and sale of asset is not passed directly but distributed. Where how much pay to investor only when become in, income becomes one and surplus cash invest in yield generating assets. तो ये कौन करता है ऐसा? पीटीएस। पीटीसी जो पैसा आया चलो पूरा का पूरा इन्वेस्टर को दे दो। Clear everybody? And then फिर होता है स्ट्रिप्ड सिक्योरिटीज। स्ट्रिप्ड सिक्योरिटीज में क्या है, यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो आपको ये वाला चीज ध्यान में रखना है। जब मार्केट इंटरेस्ट फॉल करता है, प्लीज आप लोग ध्यान से देखना because ये चीज आप लोगों को काम आएगी when solving the MCQ. जब मार्केट इंटरेस्ट फॉल करता है तो यहाँ पे देखना borrowers repay and get more redemption of their principal. तो जब इंटरेस्ट रेट फॉल है, चलो so more redemption of principal is what is received and vice versa. देखो जब मार्केट रेट इंक्रीज होता है, सॉरी फॉल हो, हाँ, इंक्रीज होता है, तो फिर borrowers postpone repayment and PO holders get less redemption. So जब मार्केट रेट फॉल होता है तो पीओ सिक्योरिटी का वैल्यू इंक्रीजेस। समझ में आ रहा है? वैसे भी अपन लोगों का जो बॉन्ड होता है उसके जैसे ही होगा। तो when the YTM falls, value of bond या principal only security increases and vice versa. बस अब मैंने आप लोगों को जितना बताया वो आप लोगों को समझ में आ गया है। तो you are now strong enough to start with the question and answers. Let's start. First, Grow More Limited and NBFC is in the need of funds and hence it sold its receivables to Mac Financial Corporation for rupees 100 million. सामने MFC created a trust for this purpose called GIT. ये ट्रस्ट क्यों है? ये ट्रस्ट क्या है? Correct, SPV. MFC कौन है? करेक्ट, ओरिजिनेटर। समझ में आ रही है public? Continue. Through which it issued Securities carrying a different level of risk and return to investors. Further, this structure permits the GIT to reinvest surplus funds for short term as per their requirement. इसका मतलब GIT कैसे सिक्योरिटीज इशू कर रही है? As this structure permits GIT to invest surplus funds for short term as per their requirement. याद है पीटीसी था, उसमें तो क्या बोला था कि भाई जो आएगा पैसा पूरा का पूरा अपन लोग दे देंगे। किसको दे देंगे? करेक्ट, इन्वेस्टर को। बट पीटीएस में क्या था, याद आ रहा है एवरीबॉडी? ये रहा देखो क्या, हाँ पीटीएस में क्या था, surplus cash invest in yield generating assets. तो ये मतलब क्या हुआ, this is PTS kind of a security, this is PTS kind of a security. Are we clear everybody? MFC also appointed a third party, Safeguard Private Limited, to collect payment due from obligers and pass it to GIT. मतलब SPL क्या है बेटा जी, SPL क्या है? Correct, Safeguard Private Limited will be called as everybody receiving and paying agent. उसको मैं RPA लिख दूं with your permission. Done. To collect payment due from the obligers and pass it to GIT. It will also follow up with defaulting obliger and if required initiate appropriate legal action against them. Obliger कौन होता है आपको पता है ना, आप लोग जिसको लोन दिया है, तो अगर आपने कुछ डिफॉल्ट दिया हम आपके अगेंस्ट में कोई कार्रवाई भी कर सकते हैं। चलो इतना क्लियर है। फर्स्ट the securitised instrument. अब देखो जो सिक्योरिटाइजेशन पढ़ के नहीं गया होगा या जिसको लॉजिकली नहीं समझा होगा वो क्वेश्चन एंड आंसर दे ही नहीं पाएगा। तो पहले के लोग जो सीए बने हैं ना, वो लोग क्या करते थे, लर्न कर लेते थे, तो ये हो गया ये हो गया। बट आज का जो बच्चा है वो ये लर्न करके नहीं जा सकता, उसको कॉन्सेप्चुअली लॉजिकली ही पढ़ना पड़ेगा, which is very good. The securitized instrument for rupees 100 million by the GIT falls under the category of, हमने तो पहले ही लिख दिया है, it falls under the category of PTS. तो can I say it will be B? Correct. तो ये मेरा भी राइट आया था। Okay, in the above example the originator is, मैं आपको बोलूं यहाँ पे मेरा मिस्टेक हुआ था, मैंने ओरिजिनेटर बोला Gromor, but then it is, yes it is Mac Financial Corporation, but I thought you know the originator is Gromor, भाई उसने सेल किया ना एसेट्स, ठीक है, आईसीआई ने बीच में एक इंटरमीडिएरी रखा है MFC, so that becomes the originator who creates the SPV. So ये मेरा एक मिस्टेक हुआ था सेकंड वाला, बाकी राइट था इस, इस क्वेश्चन में। सो डन, क्लियर एवरीबॉडी। तो अपन लोग ने यहाँ पे देखो एमएफसी के लिए लिख भी दिया है, it was the originator. Done. In the above scenario general investment trust is a, ये भी हम लोग ने बना दिया है boss, JIT is a SPV, JIT is a SPV.
बात। JIT is a SPV. So ये भी हम लोग ने इधर लिख दिया that General Investment Trust is a special purpose vehicle. In the above scenario, safeguard कौन है? Can I say RPA? ये तो एकदम ही इजी था, रिसीविंग एंड पेइंग एजेंट, मतलब वो उसका डेफिनेशन पढ़ के ही समझ में आ रहा था कि भाई सेफगार्ड एक आरपीए है। And last that which is true, when yield to maturity, याद रखना yield to maturity और प्रिंसिपल ओनली का रिवर्स इनवर्स कनेक्शन है। When yield to maturity in market rises, prices of principal security tends to rise. No. Okay, when yield to maturity in market rises, prices of principal only securities tend to fall. Yes. So ये दोनों का देखो rises, rises तो fall, ये सही लग रहा है। When yield to maturity in market falls, price of principal in security fall. No. Uh, falls, prices remain same. No. So can I say B is the answer for this? Clear everybody? So अपने आंसर्स है B, B, C, D, B, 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 C, D, B, right? मजा आया करने में, right? So it, it hardly took 10 minutes, but एक अच्छा अपने को ग्रिप आ गया एंड मतलब बहुत अच्छा लगा मुझे ये क्वेश्चन, फ्रैंकली स्पीकिंग बोलता हूँ। मैंने काफी सारे एसएफएम के पुराने और सब पेपर्स देखे हैं, जो टिपिकल क्वेश्चंस आते हैं ना इस चैप्टर से रिलेटेड, उसके कंपैरिजन में ऐसा कोई क्वेश्चन आता है ना तो it, it's worth to teach students using these logics and concepts. ठीक है, अब ये तो खाली मेरे पास 5 मिनट था तो मैंने आप लोग को एक ऊपर ऊपर से बताया, बाकी इसके अंदर इन डेप्थ जाए तो और मजा आएगा। अगेन जब मैं इसका रिवीजन वीडियो लूंगा, आ, आ, इसके ऊपर यूट्यूब पे फॉर एएफएम रिवीजन, तब तुम लोग इसमें देख लेना और क्लैरिटी आ जाएगा, I sure. तो चलो इसी के बाद क्वेश्चन नंबर 1 <coughs> हो गया है कंप्लीट, एंड अब अपन लोग चल रहे हैं क्वेश्चन नंबर 2 के ऊपर, which is based on security analysis. पहले मेरे को बताओ, एक सेकंड, एक सेकंड, पहले मेरे को बताओ इसमें से आप लोगों का कितना आंसर्स करेक्ट था। सो प्लीज आप, I hope आप लोग ने भी पॉज किया होगा वीडियो, इज्जत से पहले क्वेश्चन रीड करके फिर बाद में आंसर दिया होगा। मुझे कमेंट में बताओ how many of you all got the answers correct and incorrect. अगर आप लोग ने मेरे फ्लो में किया तो भी अभी मेरे को बता दो कि how was it. If not, second में वीडियो पॉज कर दो, सॉल्व करो और फिर देखो कि क्या आंसर आ रहा है and how much it matches और नॉट। चलो चलते हैं क्वेश्चन नंबर 2 के ऊपर। चलो अब ये जो क्वेश्चन है नेक्स्ट वाला, that is based on security analysis, जैसा मैंने आपको बोला। अब इसमें ना 3 टेस्ट होते हैं सिक्योरिटी एनालिसिस में, तो आप लोगों को इन जनरल पता होगा सिक्योरिटी एनालिसिस के बारे में that there are 2 ways of analysing a stock, fundamental analysis, technical analysis. यहाँ पे अपन लोग बात कर रहे हैं टेक्निकल एनालिसिस की। तो टेक्निकल एनालिसिस के लिए 3 यहाँ पे टेस्ट दिए हुए हैं। एक होता है कोरिलेशन टेस्ट, तो that is your first test, जैसा आप लोग यहाँ पे देख सा-, पाओगे। तो वो लोग बोलते हैं कि भाई हम लोग ने बहुत सादे, बहुत ज्यादा कोरिलेशन टेस्ट किए as regards the markets past and then देखा कि भाई is it matching और not based on auto correlation, and if it's not matching that is what they have called it as serial correlation test. फिर दूसरा टेस्ट उन्होंने बोला है that is called as a, uh, run test. Run test में वो लोग देखते हैं कि भाई देखो अगर मार्केट पॉजिटिव ऊपर ऊपर जा रहा है तो कितने टाइम तक ऊपर गया और फिर बाद में अगर नीचे जा रहा है तो कितने टाइम तक नेगेटिव आया है, then how many times it has gone up. So that basically is called as the run test. तो यहाँ पे you count the number of runs where price changes are positive और नेगेटिव। तो ऊपर ऊपर से बता रहा हूँ क्योंकि अपने को ये खाली सम के जितना अभी फिलहाल नॉलेज वो करना है। And then there is test 3। Test 3 बोलता है कि बॉस अपना जो एक थ्रेशोल्ड है उसके ऊपर गया तो मैं क्या करूंगा पता है क्या, एक फिल्टर डाल दूंगा। मैं फिल्टर डाल दूंगा that if market goes above 5% तो मैं परचेज करूंगा। परचेज करने के बाद if market goes again beyond 7% then I will sell it. तो मैंने क्या किया है, ऐसे कुछ फिल्टर्स डाल दिए 5% एंड 7%। बस यही था आप लोगों का क्वेश्चन। सो टेस्ट 1 को calculation of correlation coefficients of based on last 5 years. तो टेस्ट 1 क्या हो जाता है, serial correlation test, correct. Okay, then test 2। Test 2 में अगर आप लोग देखोगे तो number of runs where, uh, price changes positive negative mark करते हैं, so that basically is called as test 2, is called as the run test, that is called as the run test. तो see, then we have the filter कि भाई मूविंग एवरेज 5% के ऊपर गया तो बाय करेंगे, अदरवाइज सेल करेंगे। 7% के ऊपर गया तो that is called as the test 3, that is the filter rule test. Got it? Okay, then filter rule test should not be applied for <coughs> buy and hold strategy if behavior of the stock price is random. So अगर randomly move कर रहा है stock price, then in that case filter rule कैसे अप्लाई करोगे? फिल्टर रूल तो बोलता है ना कि 5% के ऊपर गया तो बाय, फिर वहां से 7% ऊपर गया तो आप लोग का एक मैकेनाइज चेंजेस आपको पता है। यहाँ पे if the stock price is random, probably filter rule should not be applied. And all of this जो भी अभी अपन लोग ने देखा, result of your study support, ये देखो क्या लिखा है, after conducting the 3 tests, the evidence supports the weak form of mar- market efficient theory. You concluded that past trends do not predict the future price movements. कोई डिपेंडेंसी नहीं है, रैंडम है मार्केट, मार्केट किसी के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है, is what they are trying to say. नाम है उसका random walk theory. So fifth का it is C, random walk theory.
वीडियो पॉज करके आप लोग ने ट्राई किया था क्या? आया आप लोगों को? चलो great. So I hope you had a great time with these MCQs. अगर आप लोग को और एमसीक्यूज भी करने हैं, वैसे मैं आपको बता दूं एमसीक्यू के ऊपर एक पीडीएफ आ रहा है बहुत जल्द, stay subscribed. And on that note, time for me to say hasta la vista. बाकी के जो क्वेश्चंस है, जैसा मैंने बोला कि, uh, दे आर ऑल क्वेश्चंस जो आप लोग ने देखे हुए होंगे मॉड्यूल में या कहीं ना कहीं आपके प्रोफेसर ने भी करवाया होगा। सो इतना I am not you know putting effort there. आप लोगों को स्पेसिफिकली अगर कोई चीज चाहिए तो please guys let me know, definitely I will help you with all of that and, uh, hopefully it will be coming in the exams as well. मेरा इंटेंशन है, मेरे को ऐसा लग रहा है कि इन दोनों में से एक तो एग्जाम में आएगा ही आएगा, तो प्लीज प्रॉपरली करके जाना, लॉजिक्स को क्लियर रखना एंड और बहुत सारे एब्रीविएशन वीडियोस आ रहे हैं, उसके लिए मिलेंगे। Hasta la vista. Do share your likes and comments if you like it. Take care, bye bye, keep smiling, thank you so much.